Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 59 9th class के बच्चों के लिए विज्ञान सब्जेक्ट की है, 23 तारीख की है, जिसमें आज हम पढ़ेंगे परमाणु की संरचना। ठीक है, तो परमाणु ये हमारा नया चैप्टर स्टार्ट हुआ है बेटा। इससे पहले ग्रेविटेशन वाला चैप्टर था जिसमें हमने ग्रेविटेशन चैप्टर का हाफ पोर्शन किया है, जो कि आपका इस 2021 वाला जो आपका एग्जाम होंगे उसमें आएगा। ठीक है, बाकी का पोर्शन कट हो चुका है। अब हमारा नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट हुआ है परमाणु की संरचना। ठीक है, आपको उतना ही करना है जितना आपकी वर्कशीट में आता जा रहा है। ठीक है, जिज्ञासा दीदी, हम जानते हैं कि सभी पदार्थ परमाणु से बने होते हैं। ठीक है, हम पहले भी पढ़ चुके हैं बेटा एक चैप्टर परमाणु तथा अणु, तो उसमें हमने पढ़ा था कि सभी पदार्थ किसके बने होते हैं, परमाणु के। तो ये परमाणु किससे बने होते हैं? अब वो पूछ रहा है कि परमाणु किससे बने होते हैं, तो फिर वो बताती है ज्ञान, परमाणु पदार्थ के निर्माण खंड होते हैं। जैसे कि एक भवन के निर्माण के लिए ईंट एक निर्माण खंड होती है, ईंटों को मिलाने से क्या बनता है, भवन। ऐसे ही परमाणु पदार्थ का निर्माण खंड होते हैं। यह पदार्थ की सबसे छोटी इकाई है, जैसे ईंट सबसे छोटी इकाई थी भवन बनाने के लिए। तो तीन अवपरमाणु कणों से बना है। तो अब ये क्या है, जो परमाणु है वो सबसे छोटी इकाई है, लेकिन ये इकाई भी तीन अवपरमाणु कणों से बनी है। जैसे बेटा कोशिका सबसे छोटी इकाई थी और कोशिका के भी तीन भाग थे आगे, ऐसे ही इसमें भी क्या है, तीन भागों से मिलकर बना हुआ है। जैसे कोशिका में कोशिका अंगक, कोशिका द्रव्य था, केंद्रक था और कोशिका भित्ति थी। ठीक है, अब बेटा इसमें क्या है, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन। इसी तरीके से परमाणु किससे बना हुआ है, प्रोटॉन से, इलेक्ट्रॉन से, इलेक्ट्रॉन से और न्यूट्रॉन से, इन तीनों से मिलकर बना हुआ है, जिनको क्या बोला जाता है, अवपरमाणु कण। ठीक है, वैज्ञानिकों ने परमाणु में इन अवपरमाणु कणों की व्यवस्था की बेहतर समझ के लिए परमाणु के ढांचे की व्याख्या करने हेतु विभिन्न परमाणु मॉडल प्रस्तावित किए। अब उन्होंने इसका पता लगाने के लिए कि ये किस तरीके से व्यवस्थित है, ये तीनों चीज़ें परमाणु में, जैसे कोशिका के अंदर यहाँ पर केंद्रक होता है, ये कोशिका द्रव्य होता है, इसी के अंदर कोशिका अंगक होते हैं। ठीक है, ऐसे ही इन परमाणु के अंदर ये चीज़ें कहाँ पर है, कहाँ इलेक्ट्रॉन है, कहाँ प्रोटॉन है, इसका पता लगाने के लिए अलग-अलग मॉडल निकाले। ठीक है, हम उसको पढ़ते हैं। देखो सबसे पहले कैथोड किरण प्रयोग, तो सबसे पहले भी जो प्रयोग किया गया वो था कैथोड किरण प्रयोग, जे जे थॉम्सन ने किया था। जे जे टॉमसन बोलो या थॉम्सन होता है बेटा ये, ठीक है। जे जे थॉम्सन ने कैथोड किरण प्रयोग द्वारा इलेक्ट्रॉन का पता लगाया था। तो इलेक्ट्रॉन का पता किसने लगाया, जे जे थॉम्सन ने, ये याद कर लेना बेटा, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बाकी प्रोटॉन न्यूट्रॉन के भी आपको याद करने हैं, आगे आएंगे वो। उन्होंने एक कैथोड किरण ट्यूब का उपयोग किया जो एक आंशिक रूप से वैक्यूम सील ट्यूब थी। उन्होंने क्या किया, एक कैथोड किरण ट्यूब का निर्माण किया, ठीक है, उपयोग किया, जो कि क्या थी, आंशिक रूप से वैक्यूम सील ट्यूब थी, यानी यानी कि उसके अंदर क्या था, वैक्यूम था, निर्वात था, जहाँ पर वायु बहुत कम होती है ना, जहाँ पर वायु होती नहीं, लेकिन ये आंशिक रूप से तो यहाँ पर क्या है, आधे में नहीं थी, ठीक है, जिसके एक सिरे पर कैथोड और दूसरे पर एक एनोड स्थित थी। अब उस वैक्यूम सील ट्यूब के अंदर क्या थी, एक तरफ तो कैथोड थी और एक तरफ क्या थी, एक एनोड लगी हुई थी। जैसे ही इनके बीच अत्यधिक वोल्ट का करंट प्रवाहित किया गया तो कैथोड से इलेक्ट्रॉन किरणें निकल एनोड की ओर चलने लगी। अब जैसे ही इसमें से क्या हुआ, विद्युत को प्रवाहित किया गया तो क्या हुआ बेटा कि जो इलेक्ट्रॉन की किरणें थी वो निकलकर एनोड की तरफ जाने लगी। कैथोड से निकली, ये कैथोड थी तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन की किरणें निकली और किसकी तरफ जाने लगी, एनोड की तरफ, पॉजिटिव की तरफ जाने लगी, ठीक है। जो जे जे थॉम्सन ने इन किरणों को कैथोड किरणें कहा, तो जो ये किरणें निकली इनको क्या बोला, कैथोड से निकली थी इसलिए इनको कैथोड किरणें बोल दिया, ठीक है। अब यह प्रयोग दर्शाता है कि परमाणु साधारणतः अविभाज्य कण नहीं है, बल्कि इसमें कम से कम एक अवपरमाणु कण यानी कि इलेक्ट्रॉन उपस्थित है। तो इस मॉडल से उसने पता लगाया, देखो हमने जो ऊपर पढ़ा था कि परमाणु तीन कणों से मिलकर बना, ये जब की बात है जब हमने सबकी डिस्कवरी कर ली थी, लेकिन जिस समय पर ये प्रैक्टिकल हुआ था ये चीज़, उस समय पर हमें नहीं पता था उनका। तो उन्होंने उस समय पर क्या सोचा, उन्होंने एक चीज़ की ऑब्जर्वेशन की तो उन्होंने उन्हें लगा कि कम से कम एक तो इसमें क्या है, अवपरमाणु या अवि ये अविभाज्य नहीं है। इस प्रयोग से पहले ये माना जाता था कि जो परमाणु है वो सबसे छोटी इकाई है, इसको तोड़ा नहीं जा सकता। हमने ऐसा ही पढ़ा था परमाणु तथा अणु वाले चैप्टर में कि परमाणु को विभाजित नहीं किया जा सकता, लेकिन धीरे धीरे जब प्रयोग हुए बेटा तो उसमें हमने ये पता लगाया कि परमाणु के अंदर एक इलेक्ट्रॉन नामक कण पाया जाता है, ठीक है। धीरे धीरे बा, बाकी का भी पता चला, लेकिन उस समय तक हमें इसका पता चला तो हमने ये मान लिया कि इसमें कम से कम एक अवपरमाणु कण इलेक्ट्रॉन उपस्थित है, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन के गुण क्या क्या थे, तो देखो इलेक्ट्रॉन के गुण क्या थे बेटा, इलेक्ट्रॉन एक परमाणु के ऋणात्मक आवेश वाले अवपरमाणु कण हैं, यह बहुत छोटे होते हैं। अब इलेक्ट्रॉन क्या है, परमाणु का ऋणात्मक आवेश वाला अवपरमाणु कण है, यानी कि इस पर कैसा आवेश होता है, ऋणात्मक, और ये बहुत छोटे होते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान नगण्य माना जाता है, यानी कि ना के बराबर, इसका द्रव्यमान मतलब बिल्कुल हल्का है, इसका वजन कुछ भी नहीं है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का प्रतीक ई है और इसको माइनस ई से डिनोट करते हैं, आवेश इस पर ऋणात्मक है माइनस वन, ये माना जाता है, याद रखना है। ये इसको डिनोट करते हैं, प्रतीक है, और ये क्या है, इसका आवेश है, ठीक है। ऋणात्मक बोल लो या फिर माइनस वन बोलो।
अब उसके बाद बेटा थॉमसन का परमाणु मॉडल आया, हमें पता चल गया परमाणु है। फिर थॉमसन ने परमाणु मॉडल दिया अपना। जे जे थॉमसन ने पहला परमाणु मॉडल प्लम पुडिंग प्रस्तुत किया, इसको प्लम पुडिंग मॉडल भी बोला जाता है, ठीक है। थॉमसन ने परमाणु संरचना को क्रिसमस क्रिसमस केक और तरबूज का उदाहरण देकर प्रस्तुत किया। ऐसे समझ लो बेटा, ये क्रिस मतलब केक समझ लो या तो इसको, या फिर एक पुडिंग समझ लो, खीर वगैरह जो होती है जिसमें ड्राई फ्रूट्स होते हैं, या फिर एक तरबूज की तरह समझ लो जिसमें क्या ये बीज धसे हुए हैं जगह जगह पर, ठीक है। जैसे तरबूज में बीज विद्यमान होते हैं, ठीक उसी प्रकार परमाणु के धनावेशित हिस्से में इलेक्ट्रॉन धसे होते हैं, ठीक है। तो ये पूरा हिस्सा जो रेड कलर का आप देख रहे हो इसमें, ये कैसा हिस्सा है, ये धनावेशित यानी कि धनात्मक है। इसके बीच में जो ये बीज से दिखाई दे रहे हैं ब्लैक ब्लैक, ये क्या है, ऋणात्मक है, ठीक है। ये है इलेक्ट्रॉन जो इस धना, ये पूरे धनावेश मतलब कि ऐसे समझ लो खीर जो है, खीर में दूध और जो चावल है वो सारे क्या है बेटा, वो तुम्हारा धनात्मक या धनावेशित हिस्सा है। उसके अंदर आप ड्राई फ्रूट, किशमिश, काजू डाल दो, जगह जगह पर दिखेंगे तो वो क्या है, ऋणात्मक है, वो इलेक्ट्रॉन समझ लो, ठीक है। जैसे ये दिखाया गया इसमें, ये जगह जगह पर। फिर तरबूज में खाने के भाग की तरह लाल गूदेदार हिस्सा ही परमाणु में धनावेशित उपस्थित रहता है, ठीक है। ये लाल हिस्सा ही क्या है, धनावेशित माना गया फिर उसके अकॉर्डिंग, क्योंकि जहाँ ऋणात्मक है वहाँ धनात्मक भी होगा। फिर थॉमसन परमाणु मॉडल के अनुसार क्या निष्कर्ष निकाला उसने, परमाणु एक धनावेशित गोला है जिसमें इलेक्ट्रॉन धसे हुए हैं, ठीक है। धनावेशित गोला है, ये पूरा धनावेशित है और इसमें इलेक्ट्रॉन धसे हुए हैं ऋणात्मक। धनावेशित और ऋणावेश ऋणात्मक आवेश परिणाम में परिमाण में समान होते हैं, मतलब इसमें जितने क्या हैं ये धनावे धनावेशित आवेश है उतना इसमें ऋणात्मक आवेश है। यानी कि मान लो इसमें प्लस के फाइव धनावेश है तो इतने इसमें माइनस का फाइव क्या होगा, ऋणात्मक आवेश होगा। तो एक दूसरे को ये कट कर देंगे, बैलेंस कर देंगे, जिससे क्या होगा, इसका पूर्ण संपूर्ण आवेश शून्य हो जाएगा। कुल टोटल देखोगे तो जैसे तुम्हारे पास क्या थे, पाँच रुपये थे, पाँच रुपये तुम्हें किसी ने दिए और पाँच रुपये तुमसे किसी ने ले लिए, तो क्या हुआ, एटलास्ट तुम्हें तुम्हारे पास कुछ भी नहीं बचा इनमें से, ठीक है। ऐसे ही जीरो बचे तो यहाँ पर भी जीरो रहेगा। ये दोनों ही चीज़ें हैं और दोनों आपस में एक दूसरे को कट कर देंगी और जीरो बचेगा, अर्थात परमाणु क्या बन जाएगा, उदासीन बन जाएगा, ठीक है। अब इसकी कुछ कमियां थी बेटा, थॉमसन के परमाणु मॉडल की कमियां। दूसरे वैज्ञानिकों द्वारा किए गए प्रयोगों के परिणामों परिणामों को इस मॉडल के द्वारा समझाया नहीं जा सका। जो दूसरे वैज्ञानिकों ने इस पर कुछ रिसर्च की बेटा, वो इसके द्वारा नहीं समझा समझाई जा सकती, ठीक है। इस मॉडल द्वारा कोई प्रायोगिक साक्ष्य प्रदान नहीं किए गए, यह कल्पना पर अधिक आधारित था। अब इसमें कोई भी ऐसा प्रूफ नहीं था इस चीज़ का, ये कल्पना पर आधारित था, मतलब कि इतने ज़्यादा हमें इससे तथ्य या प्रूफ नहीं मिला जिससे हम ये चीज़ साबित कर सकें, ठीक है। तो ये इसकी कुछ कमियां थी। अब बेटा इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, परमाणु पर कौन सा आवेश होता है? तो परमाणु पर क्या सा आवेश होता है, ऋणात्मक आवेश, ठीक है, लिख देना ऋणात्मक आवेश होता है।
अब इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी और इलेक्ट्रॉन की विशेषता लिखिए। तो देखो इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने की थी, तो आप लिखोगे इलेक्ट्रॉन की खोज, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की बजाय जे जे थॉम्सन, ठीक है, आप ये लिख सकते हो थॉम्सन ने, थॉम्सन ने की थी, ठीक है। उसके बाद वे विशेषता क्या लिखोगे, इलेक्ट्रॉन के जो गुण है ना कि ये ऋणात्मक आवेश वाला परमाणु कण है, बहुत छोटा है, नगण्य माना जाता है, द्रव्यमान ई प्रतीक है आवेश, ये सारे लिख दोगे आप, इसके गुण हैं। एक बोला गया है, आप ये सारी लिख लेना क्योंकि इंपॉर्टेंट है ये सारी, ठीक है, आज नहीं तो कल आपके पेपर में आ ही जाएंगी, तो आप सारे याद करना। थर्ड है बेटा, एक उचित आरेख की मदद से थॉम्सन के परमाणु मॉडल के बारे में संक्षेप में व्याख्या करो, ठीक है। तो आपको ये बनाना है बेटा, यहाँ पर ये आरेख बना के दिखाना है और जो जो उसने ये बातें बताई है वो सब इसको बता देनी है, इसमें बता देनी है, ठीक है। अब उसके अनुसार ये भी बता देना आप, ठीक है, यहाँ तक आप इसको कंप्लीट कर देना। अब उसके बाद बेटा क्या पूछा गया है कि थॉम्सन के परमाणु मॉडल की सीमाएं क्या थी, तो ये फिर सीमाएं लिख देना। मतलब पूरी की पूरी वर्कशीट आपकी कंप्लीट इंपॉर्टेंट है, तो अच्छे से समझ लेना बेटा। उम्मीद करती हूँ आपने अच्छे से समझी होगी, ठीक है। और फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतने, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.